चलिए आज बनाते हैं sanai k phool ki sabji। तो ये सनई का फूल जो है यूपी, बिहार, झारखंड में अधिकतर मतलब पैदा भी होता है और इसे लोग खाते भी हैं। तो ये सितंबर और अक्टूबर के महीने में ही ज़्यादा मिलता है। तो 250 ग्राम मुझे सनई का फूल बिल्कुल फ्रेश आज मार्केट में मिल गया था, तो मैं ले आई और मैंने सोचा इसका क्यों ना वीडियो बनाकर आप लोगों के साथ शेयर करूँ। मैंने पिछले साल भी और उसके पिछले साल भी इसका वीडियो बनाकर अपलोड किया था, आप चाहे तो उसे भी देख सकते हैं। इसकी सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और लोहे के कढ़ाई में कच्चे मसालों के साथ आप इसे बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले 250 ग्राम मैंने सनई का फ्रेश फूल लिया है। इसके डंठल को तोड़ लेंगे और साफ़ कर लेंगे और 3 से 4 बार पानी से इसे अच्छी तरह से धुल लेंगे। पहले क्या होता था कि बारिश के मौसम में बहुत ज़्यादा सब्जियां मिलती नहीं थी, अब तो सारी सब्जियां मार्केट में मिल जाती हैं ईज़िली, लेकिन पहले नहीं मिलता था। तो क्या जो लोकल पैदावार होती थी, जो भी चीज़ें पैदा होती थी, वो ही चीज़ बनाकर बारिश के मौसम में खाया जाता था। तो इसे आप देख सकते हैं कि मैंने अच्छी तरह से धुल लिया है और इसे एक छन्नी मतलब टोकरी में जो जालीदार है उसमें रख दिया, जिससे कि एक्स्ट्रा पानी इसका सारा निकल जाए। तो आप ज़रूर इस सब्ज़ी को एक बार बनाइएगा और आप बताइएगा कि आप कहाँ के हैं, क्या कभी आपने इस सब्ज़ी को बनाकर खाया है। तो इसके लिए आइए देखते हैं कि क्या मसाले में पड़ेगा। जो कच्चा मसाला होता है जनरली जो यूपी, बिहार, पूर्वांचल के होंगे, झारखंड के, उन्हें पता है कि कच्चा मसाला क्या होता है। तो 3-4 कली मैंने लहसुन की ली है, आधा चम्मच जीरा लिया, 8-10 कली काली मिर्च की ले ली है, 3-4 मैंने सूखी लाल मिर्च ली है और 1.5 चम्मच मतलब टेबल स्पून लिया है मैंने सरसों के बीज। तो आप पीली वाली सरसों भी ले सकते हैं और काली वाली भी। तो इसे मैंने सिलबट्टे पे पीसा है, आप चाहे तो मिक्सी में भी पीस सकते हैं बस, लेकिन बहुत थोड़ा सा इसमें मसाला पड़ता है, तो मैंने सोचा सिलबट्टे पे ही पीस के आज इसे बनाते हैं, क्योंकि साल में कुछ ही दिन तो ये मिलता है और अ, मतलब ज़्यादा मिलता भी नहीं है। मार्केट जब कभी जाओ तो मिल भी जाता, नहीं भी मिलता है। तो मुझे तो मिल गया था, तो मैंने सोचा कि आज इस सब्ज़ी को बनाकर खाते भी हैं और आप लोगों के साथ वीडियो भी शेयर करते हैं। तो ये देख सकते हैं आप, मैंने इसे पीस लिया है और इसे एक कटोरी में निकाल लेंगे। तो मसाला भी तैयार हो चुका है। आप इस सब्ज़ी को बनाइएगा तो लाल मिर्च ही डालिएगा, तो उससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और एक लोहे की कढ़ाई मैंने ले ली है और उसमें सरसों का तेल डाला है। तो जब भी ये सब्ज़ी बनाइए sanai k phool की, तो सरसों के तेल में बनाइएगा, उससे क्या होता है कि इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तेल जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो इसमें सनई के फूल को डाल देंगे। तो सनई के फूल को डालने के बाद इसे 4 से 5 मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से भुनेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है इसका ग्रीन ग्रीन कलर, और इसकी सब्ज़ी मतलब बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप इसे गर्मा गर्म पराठे के साथ, रोटी के साथ या चावल के साथ खाएंगे तो बहुत अच्छा लगता है। 5 से 6 मिनट हो चुका है इसे भूनते हुए और अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे।
अब इसी कढ़ाई में क्या करेंगे कि थोड़ा सा सरसों का तेल और डाल देंगे, यानी दो चम्मच डाल देंगे और इसमें आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। तो बहुत ज़्यादा इसमें कुछ भी नहीं पड़ता है, सिंपल सा मसाला पड़ता है और सिंपल सी सब्ज़ी है, लेकिन खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। जब जीरा चटकने लगे तो इसमें जो मसाला मैंने पीस कर रखा था उसे डाल देंगे और इसे भुनेंगे। तो अच्छी तरह से इसे भुनना है जिससे कि जो सरसों का कच्चापन है वो निकल जाए। अगर आपको लगे कि मसाला नीचे से जल रहा है तो इसमें क्या करें, थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं, दो चम्मच के करीब लगभग। थोड़ा सा मैंने मतलब आधा चम्मच के लगभग मैंने हल्दी पाउडर डाला है। अगर आपके पास खड़ी हल्दी हो तो सिलबट्टे पे पीसते समय हल्दी भी पीस लें। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा पानी डाल दिया है और इसे अब अच्छी तरह से भुनेंगे। तो चार से पाँच मिनट ही लगता है लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से मसाला भुनने में और ये फटाफट से भुन जाता है। इसमें से बहुत ही अच्छी सी मतलब खुशबू आती है जब ये मसाला भुनता है। तो आप देख सकते हैं मसाला मैंने अच्छी तरह से भुन लिया है और तेल भी ये छोड़ दिया है। तो जब मसाला अच्छी तरह से भुन जाता है ना तो तेल साइड से रिलीज़ होने लगता है। अब इसमें क्या करेंगे कि जो सनई का फूल मैंने अच्छी तरह से फ्राई करके यानी भून कर रखा था उसको इसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से धीमी आंच पे पकाएँगे। अब गैस की फ्लेम को तेज़ नहीं करना है, मतलब लो से थोड़ा सा ज़्यादा आप कर सकते हैं, बस इतना ही रखिएगा। और इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। अगर आपको थोड़ा तीखा ज़्यादा खाना है तो यहाँ पर थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर भी आप ऐड कर सकते हैं। और मसाला अच्छी तरह से सनई के फूल में एब्जॉर्ब हो जाए इसलिए यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो मसाले में मतलब आपको एक्स्ट्रा इसमें देख सकते हैं कि मैंने कुछ भी धनिया हुआ या गरम मसाले कुछ भी नहीं डाले, सिंपल सा मसाला मैंने यूज़ किया है। और ख़ास बात यह है कि आप इसे लोहे की कढ़ाई में बनाएंगे और सरसों के तेल में, तो इसका टेस्ट मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो जो लोग इसे हमेशा बनाते खाते हैं, जो लोग इसके बारे में जानते हैं, उनको पता होगा कि इसे कैसे बनाते हैं और इसका टेस्ट क्या है। तो ये देखिए, तो अच्छी तरह से मैंने इसे चार से पाँच मिनट धीमी आंच पे पका लिया है। इसमें जो थोड़ा सा पानी मैंने ऐड किया था वो भी अब अच्छी तरह से सूख चुका है। आप चाहे तो हल्का सा इसे गीला भी रख सकते हैं या अच्छी तरह से भून भी सकते हैं। तो मैंने बहुत गीला इसे नहीं रखा है, सिंपल सा बनाया है, मतलब ना बहुत ज़्यादा सूखा है ना गीला है। इसी तरह से इसकी भुजिया सब्ज़ी मैंने बनाई है। तो सब्ज़ी बिल्कुल रेडी हो चुका है। बस बनने के बाद लगता है कि लोहे के कढ़ाई में बनाए तो थोड़ा सा कलर इसका डार्क लगता है, पर टेस्ट तो लाजवाब होता है। तो ये सब्ज़ी अब बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो इसे एक प्लेट में या कटोरे में निकाल लीजिए आप किसी भी बर्तन में, क्योंकि ज़्यादा देर तक छोड़ेंगे तो इसमें काला पड़ जाएगा। तो sanai k phool ki sabji बनकर तैयार है। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Take care and bye.